नमस्कार तो पिछले अध्या के अंदर अपने काफी कुछ कवर कर लिया था जैसे कि रेनीरा टारगेरिन को कैसे दरदर की ठोकरे खानी पड़ी उसके बाद में ड्रेगन स्टोन एगोन के पास में किस तरह आ गया और अध्या के अंडिंग में अपने देख लिया था कि एग एगोन टारगेरिन रेनीरा को मारने के बाद में बोलता है कि पूरे वेस्ट्रोस के अंदर रेवेंस भेज दो और सब लोगों को बोल दो उनका असली राजा अपने पिता की गद्दी को पाने के लिए वापस आ रहा है पर चीज़े इतनी भी आसान नहीं होती अगर अगर यहां से ड्रेगन स्टोन से किंग्स लेंडिंग जाना चाहे तो बीच में ड्रिफ्टमार्क का आइलेंड आता है और वहां पर पूरी हाउस वलेंड की फ्लिट्स खड़ी हुई है इन फ्लिट्स का मालिक यानि कि सीस ने कॉलोस लेंडिंग वो फिलाल अभी किंग्स उसके पास में अभी है सीस ने केंग्स लेंडिंग के अंदर एडम वलेंडिंग जो की बड़ा भाई था वह तो थंबल टौन के वहीं मर गया तो फिलाल अभी इन सब फ्लिट्स को कोई कंट्रोल कर रहा था तो वह उसका चोटा भाई एलेंड था एडम वलेंड क्विन रे निरा नहीं जेल में डाला था तो अब हाउस लेंड किसकी साइड में है यही सब सोचते हुए एगन सेकें टार गिरियन डिफ्ट मार के एक रेवन बैचता है जिसके अंदर लिका हुआ होता है एलेंड वलेरियन अपने असली राजा के सामने उपस्तित हो और मेरे सामने ग बीच में यह डिफ्ट मार काया हुआ है और यहां से हाउस विलेरियन इसको असल में जाने नहीं देगा इसलिए यह बस इसकी कंडिशन पता कर रहा है कि यह हाउस किसकी तरफ है क्विन रैनीरा के मरने के बाद में एगन को इतनी जल्दी भी नहीं थी किंग्स लेंडिंग जाने की वो सोच रहता उसको संफायर ड्रेगन बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा और थोड़ी बहुत स्ट्रिंथ आ जाएगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं संफायर के जो गाव थे वो दिन बदिन बड़े होने लग गए और उनमें से अब तो सड़न भी हो गई और लग जाता है और अपना सारा गुस्ता बेला टार्गेरियन के उपर निकालता है वो अपने सेनिको को कमांड करता है अभी के अभी उस बेला को मेरे सामने पकड़ के लेकर आओ उसी के मून डैंसर की वज़े से मेरा ड्रेगन मारा गया है जब तक उस लड़की की कटी से थोड़ी बना के रखनी है वरना फिर आप ही देख लो वो आपको किंग्स लेंडिंग किसी भी हालत में नहीं पहुचने देंगे तो इस बार एक और वापस रिवन जाता है ड्रेगन स्टोन से ड्रिफ्ट मार्क एलन ओफ हल के पास में इस लेटर के अंदर यू लिका होता है कि पंदरा दिन के अंदर अगर एलन यहाँ पे आके अपने असली राजा एगोन के सामने गुटने नहीं टेकेगा तो लेडी बेला की करदन उड़ा के वहाँ पे बेज़ दूँगा अब यह सब चीजे तो ड्रेगन स्टोन की तरफ चल रही होती है इधर किंग्स लेंडिंग में तो अलगी सीन चल रहा होता है मून ओफ मेडनेस यानि की तीन राजाओ का राज किंग्स लेंडिंग जब तीन राजाओ के अंडर थी वो लगबख 15 दिनों तक चला था इसके बाद में एक बहुत ही स्ट्रॉंग और एक बड़ी आर्मी आ जाती है किंग्स लेंडिंग के राज डेह गए जब रेनिरा किंग्स लेंडिंग के अंदर थी तो लगबख 6 मैनों तक पूरे किंग्स लेंडिंग के लोगों को डर लग रहा था कि आज आएगी ओर्मंड हाइटावर की सेना कल आज आएगी और हम यहाँ पे मरने वाले हैं लेकिन वो सेना असल में कभी नहीं आई वो ठंबल टॉन तक आई थी और उसके बाद में वापस पिछे मुड़के चली गई बच्ची-खुची लेकिन फिलाल एक बहुत भी बड़ी सेना किंग्स लेंडिंग के दिवारों के बार खड़ी थी और यह सेना बिटर बिश थंबल टॉन होते हुए नहीं आई यह सेना आई थी किंग्स वूड को पार करते हुए सिधा स्टॉम लेंड से और जिसको कमांड कर रहे थे लोर्ड बोरस बराथियन जैसे बोरस ने सुना कि क्वीन रेनिरा मर गई है तो बस उसी टाइम पर अपनी पुरी सेना को इकटा किया और किंग्स लेंडिंग की तरफ चल दिया उस टैम पर वैसे उसके एक नई पतनी प्रेगनेंट थी लेकिन बिना उसकी परवा किये और नहीं अपनी चार नौजवान लड़कियों की परवा किये हुए सिधा किंग्स फूट से होते हुए 600 नाइट्स और लगबग 4000 मैने टाम्स की सेना को लेकर सिधा किंग्स लेंडिंग पहुचिया अब जो किंग्स लेंडिंग सिधी है यहीं पर एक नदी है जिसका नाम है ब्लेक वेटर रश तो अभी बोरस बराथिन की सेना उस नदी के उस साइट जिस साइट स्टोम लेंडे वहाँ पर खड़ी होती है और इस साइड में पुरी किंग्स लेंडिंग की सीटी होती है अब ऐसे एक बड़ी से सेना को आते हुए देखकर शीपर्ड अपने फॉलोवर्स को जोड से चला के बोलता है कि हमें इन लोगों से अपनी सीटी को बचाना होगा लेकिन शीपर्ड का गुल्डन टाइम अब चला गया है पहले जो इसकी बाते लगबख दसजार लोग सुनते थे फिलाल अभी एक हजार लोग सुन रहे थे और उसमें से भी कुछ सोग की संक्या में फॉलो किया इधर आयन्थून पर बेटा हुआ राजा ट्रस्टें ट्रफफायर और उसके साथ में था लेरस्टोंग और परकिंग दफला ये तीनों एक उंची सी मिनार के उपर चड़ते और वहां से बोरस ब्रेथन की सेना को देखते हैं ट्रस्टें कहता है इत्ती बड़ी सेना को तो अपन कंट्रोल नहीं कर सकते और पकापन हाट जाएंगे इस पर लेरस्टोंग बड़े प्यार से बोलता है जहां पर तलवारे काम नहीं आती है वहां पर बादचीश से काम हो सकता है आप मुझे और मेरे कुछ लोगों को वहां पर उनसे बात करने के लिए बेजिए देखना मैं सारे सिजुएशन को हैंडल कर दूँगा अब ऐसा के के क्लब फूड एलिसेंट हाइट आवर मास्टर ओर्वेल ये सारे लोग किंग्स लेंडिंग से जाते हैं ब्लेक बेटर रश वो नदी को भी पार करते और उसके बाद में जो किंग्स वूड होता है उस सैड में बोरस बराथियन होता है जो कि एक छावनी में बेटा हुआ होता है वहीं पर पास में किंग्स वूड के जंगलों को काटा जा रहा होता है जिससे कि इस नदी को पार करने के लिए बोट्स बनाई जा सके यहाँ पर वोचने के बाद में बोर्स बराथियन से एलिसेंट हाइट आवर को एक बहुत ही अच्छी खबर सुनने में मिलती है वो यह कि इसकी बेटे एगोन और हेलीना की एकमात्र जिंदा बची बेटी जहरा टारगिरेन जिसको विलिस फेल जो कि एक किंग्स गर्ड का नाइट होता है वो यहाँ से बगा कर स्टॉम लेंट्स लेके गया था वहाँ पर उसने सई से डिलीवर कर दिया और अभी वो जिंदा है और सेफ भी है तो यह सुनने के बद में एलिसेंट हाइट आवर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और इतनी खुशी की वज़े से उसके आँखों में आसु आ जाते है लेकिन फिलाल तो बोरस बराथियन और यह सारे जो किंग्स लेंडिंग से गए लोग यह जिस टेंड के वहाँ पर मिले थे वहाँ पर कई सारे शादियों के रिष्टे फिक्स होने और धोके बाजियों की प्लैनिंग होने वाली थी यहाँ पर आगे कलब फुट बोलता है वोरस बराथियन को कि ऐसा कुछ ज़्यादा लोड वाली बात है नहीं यह जो ट्रस्टेन और इसका परकिंग दफला बाकी सारे जो भी नाइट से यह सब भी एगॉन की तरफ ही है और जब एगॉन आएगा तब आइरन्थोन पर बैठाने के लिए बिल्कुल रेडी है बस इस सब के बदले किवल एक ही शर्त है कि ट्रस्टन को आप छोड़ देना बले ही वह एरन्थोन के ओपर बैठ गया उसने गद्धारी किये चोरी किये और किंग्स लेंडिंग के दंगों के अंदर शामिल था तो उसके उन सारे अपरादों को शमा कर दिया जाए और बस वो एगों की क्लेम को सपोर्ट करने और उसको राजा बनाने के लिए तयार है क्वीन एलिसेंट हाइट आवर प्रस्ताव देती है कि किंग एगों की जो पतनी थी हेलीना हो तो मर चुकी है तो लोड बोरस्त जो आपकी सबसे बड़ी वाली बेटी है लेडी कैसंडरा उसे के साथ में किंग एगों की शादी फिक्स कर देते हैं इसके अलावा लेरे स्टॉंग की शादी जो बोरस बराथन की सेकेंड सबसे बड़ी वाली लड़के होती है लेडी फ्लोरिस उसके साथ में फिक्स करते हैं आखिर में जाके ये सारे लोग इसी बात पर डिसकस करते हैं कि वलेरन फ्लिट्स का क्या करें और उस कॉलोस लून का क्या करें तो बोरस बराथन केता है फिर तो हमको इस पूरे जमले के अंदर लोड कॉलोस लून को खीच के लाना ही पड़ेगा शायद वो आदमी थोड़ा बुड़ा हो गया है लेकिन उसको भी एक नई बीबी की जरुत होगी और मेरे पास में अभी भी मेरी दो बेटिया बच हुई है तो किसी एक से उसकी शादी करवा देंगे एलिसेंट थोड़ी कड़क होके बोलती है उसने पूरे तीन बार गद्दारी की है और क्या तुम बुल गए अगर वो रेनिरा को हेल्प नहीं करता तो रेनिरा की सैनिक कभी किंग्स लेनिंग पहुच ही नहीं पाते हैं और जैसे हमें लगे का कि हाउस लूर्ण का अब कोई काम नहीं है तो फिर हम उसको इस्टेंजर के पास में भेज़ देंगे इस तरह इन सब लोगों की ये मीटिंग खतम होती है हाउस लूर्ण के साथ में शर्मनाग दोके बाज़े के लिए सब लोग एगरी हो जाते हैं सबसे पहले तो लेरे स्टॉंग और इसके साथ में जो लोग किंग्स लेंडिंग से गए होते हैं वो वापस आते हैं किंग्स लेंडिंग के अंदर और उसके बाद में स्टॉम्लेंड की सारी सेना भी किंग्स लेंडिंग के अंदर आ जाती है ब्लेक वेटर रश के वहां पर इंसे लड़ने के लिए कोई नहीं आया होता है तो बिना किसी दिक्कत के ये वहां से पार कर लेते हैं लोड वोरस और उसकी सेना सिटी के अंदर आके देखती है कि सारे के सारे गेट्स खुले हुए इनको रोकने के लिए कोई बीच में नहीं आ रहा है सारी गलिया, स्क्वार्स सब जगे खाली है लोग अपने घरों में छिपे हुए हैं और कोई भी सेनिक इन से लड़ने के लिए तो आ भी नहीं रहा है गलियों में कुछ इनके स्वागत के लिए पड़ा हुआ है तो वो केवल लाशे है जो कई दिनों से सड रही थी अब लोर्ड वोरस और उसके सारे जो हाउस होल नाइट्स होते वो सब एगोन हील यानि किजा पर रेड किप होता है वहाँ पर आके देखते तो वहाँ पर भी जो ट्रस्टन होता है उसके टूटे फूटे जो जंडे होते उन सब को हटा दिया जाता है तोड़ फोड के नीचे डाल देते और उपर की साइड में गॉल्डन ड्रेगन वाला फ्लेग लगा हुआ होता है जो कि किंग एगोन को रि प्लाय देते हैं उसको तो बंदी बिना कर जेल के अंदर डाल दिया है अब अगर तुम्हें पुरानी स्टोरी याद हो तो लोड़ बोरस बरातियन रोड़निश साइड में गया था थोड़ा लड़ने के लिए तो रिसेंटली लोड़ बोरस और इसकी सेना वहीं पे पहले हैं उन्हाना झाया तो यह दो होती उन सब को रिस्टोर करता है इतने दिनों से सीटी के अदर अफरात अफरे चल रही है और कुछ रूछस रीगुलेशन है नहीं उनससो वापस रिस्टोर करता है। जिस दिन को गया रेड़कीप के अंदर आसे अक जश्न क prends करतेैं लेकिन उसके अगली रात से ये अपना काम शुरू कर देता है उसके अगली रात ये जाता है विस्यनिया हिल के वहाँ पर जहापर की कनी किंग वो गेमियून पेल हेर होता है चार साल का लड़का अब जैसे कि अपने पहले देखा था गेमिन पेल हर को में लिए तो सारी वेश्याय मानती है अपना राजा इसके अलबा बहुत सारे जो चेप कत्रे लोवर क्लास नाइट्स सेल्ट स्वोर्ट्स वो सारे होते हैं वो भी इसके दरबार के अंदर होते हैं तो फिलाल बोरस बराथेन की सेना से थोड़ी दिर तो वो लड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन बराथेन के सेनिक बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं फिर आखिर में उस चोटे से बच्चे गेमिन पेल हर को बेडियो के अंदर बांद के एक गोड़े के पिछे डाल के किंग्स लेंडिंग के जो रैड किप होता है उसकी तरफ ले जाने लगते हैं इसकी मा ऐसी और उसके साथ में जो डोर्णिश नहीं होती है सेलवेना सेंड बागी सारी होर्स उस गोड़े के पिछे-पिछे बागती है लेकिन इनको कुछ सफलता हासिल होती नहीं है नेक्स जो रात होती है उस दिन नंबर आता है शीफ़र्ड का शीफ़र्ड को पताता पिछली रात को गेमन पेलेर के साथ में क्या हुआ है तो ये सार अपने फॉल्वर्स को पहले ही खटा करना शुरू कर देता है ड्रेगन पिट के अंदर ये लोगों को जोड़ जोड़ से चिला के बोलता है कि हमें ड्रेगन पिट को और रेने सिल को प्रोटेक्ट करना होगा बलड और आरेन के हेल्प से लेकिन फिलाल इसके नंगे पाउँ वाले फॉल्वर्स केवल तीन सो इक खटा होते है ड्रेगन पिट के अंदर और उन में से भी ज़्यादातर लोग तो तब भाग जाते है जब बोरस बरातिन के सेनी क्या करते हैं कि पूरा जो ट्रेगन पिट होता है और यह रेनसिल इसको तीन साइट से गेड़ लेते हैं और फिर जैसे तैसे करते हुए अंदर की साइड में चड़ जाते हैं शीपर्ड के ज़्यादातर फूलोवर्स तो पहले भाग गए होते हैं जो बचे होते हैं उनको मार पीट के मांसे बगा देते हैं आखिर में जाके देखते हैं तो शीपर्ड एक बीच में बेटा हुआ होता है उसके आस पास में मॉमबत्या जल रही होती है और उसके अवस्ता को देखके ऐसे लग रहा था जैसे कोई वे तंत्र मंत्र कर रहा हो पर फिर भी उसका भाशन अभी भी चल रहा था जो कि डिस्ट्रक्शन्स और डूम के उपर है लोड वोरस अपने गोड़े पे बेटे हुए वहाँ पर पहुंचते है तो वो इसको देखकर अपनी अंगुली इसकी तरफ करता है वोरस की तरफ और जोड से चला के बोलता है इस साल के अंत्स से पहले अपन दोनों हेल के अंदर मिलेंगे फिर क्या फिर क्या होना ता लोड वॉरस दो ौँड मेल थे उसके और इसके बाद में बेड़ियों के अंदर बांध के इसको भी किंग्स लेंडग के रेड गीप की तरफ लेके आ जाते हैं जा पर इसको भी बाकियों की तरह जेल में डाल देते हैं अब फाइनली इतने दिनों के बाद में थोड़ी बहुत शान्ती बहाल होती है किंग्स लेंडिंग सीटी के अंदर कुईन एलिसेंट डिकलियर करती है आपका केवल एक ही और असली सचा राजा है जिसका नाम है एगौन सेकेंड टारगिरियन फिर वो एक नियम बनाती है कि किंग्स लेंडिंग का कोई भी आदमी रात को अंदेर होने के बाद में गड़ से बाहर नहीं निकल सकता बाहर के सेट में कर्फु चलेगा पुरानी गौल क्लोक्स तो तुम जानती हूँ वो सारे रेनिरा के लोयल थे और उनमें से ज्यादा तर मर भी गए आदे दूरे बाग गए तो इसलिए एलिसेंट और बागी सारे ग्रिंस ने एक नए गौल क्लोक्स के समूग का गठन किया जिसका लोड कमांडर पर किंग दफ ला को बनाया गया इसके अतरिक जिते भी सारे सिटी वोच के गेट थे या फिर सेनिक चावनिया जहापर सेना रह सकती है वहाँ पर सारे लोड बोरस बरे थे इनके सेनिकों को बेज दिया जिससे कि अगर कोई बलेक्स की सेना आकर किंग्स लेंडिंग के उपर अटेक भी कर दे वे तो उनसे लड़ने के लिए बोरस की सेना बिलकुल एक्जक जगे पर हो वो तिनों फाल्स किंग जिनोंने मून ओफ मेटनेस को शुरू किया था गेमियों पेल हैर, शीफ हर्ड और ट्रस्टेन इन तिनों को काल खोट्रियों के अंदर डाल देते और बस इसी चीज़ का ये लोग प्रतिक्षा कर रहे होते कि कब एगोन आएगा और इनके उपर न्याय करेगा अब सब कुछ सेट था, ग्रिंस के पास में पुरी किंग्स लेंडिंग आ चुकी थी और यहां पर न्याय विवस्ता भी थोड़ी ब्रत बन चुकी थी दिक्कत कुछ थी तो वो बस ये थी कि एगोन टारगिरेन जो इनका असली राझा है, वो अब ही यहां पे नहीं है वो भी वहां पर ड्रेगन स्कों है, तो उसको बस महासरे यहां पर लाना है इसलिए एलिसेंट और लेरे स्टॉंग ये दोनों जाते हैं लोड कॉलस लून के चेंबर के अंदर उन्हें कहते हैं कि आपने जित्ती भी भूद काल में गलतिया किये उन सब को शमा कर दिया जाएगा आपको और आपकी हाउस को कुछ भी सेहना नहीं पड़ेगा और यहाँ तक कि किंग की काउंसल में आपकी जो पुरानी सीटी वो भी हम वापस दिलवा देंगे इन सब के लिए आपको बस एगउन सेकंड को अपना राजा मानना होगा और उसके सामने गुटने टेकने होंगे अपनी सारी फ्लिट्स और सेनिक पहले की तरही फिर से राजा को देने होंगे जैसे विसरेस के टाइम पर दे रखेते कोलेस लोन थोड़ा सा कड़क हो के बोलता है देखो मैं तो काफी बुड़ा हो चुका हूँ तो मेरे पेर सही से मुड़ते नहीं है पर शायद तुम मेरे भी कुछ शर्टों को मान ले वो तो ये मुड़ जाए फिर सीस नहीं कपनी सबसे फर्स्ट अम रखता है कि केवल मुझ को ही नहीं जिन सब लोगों ने सारे लोट्स सेनिको जिस किसी ने भी रेनेरा को सपोर्ट किया था उन सब को शमा दी जाए और किसी के भी उपर कोई भी एक्षन नहीं होना चाहिए अब हमें शान्ती की जुरूरत है सेकेंट हम वो रखता है एगोन दे यंगर और जेहरा टारगिरियन इन दोनों की आपस में शादी करवा दो जिससे कि आपके हाउस के दो पार्ट्स हो गए वो भी वापस एक हो जाएंगे और एगोन दे यंगर को एगोन सेकेंड का हैर गोशित कर दो फिर वो कहता है देखो मुझे तो लोड बोरस बरेदन की कोई सी भी बेटे में कोई इंटरस्ट है नी मेरी तो उमर हो गई है लेकिन आपके बेटे एगोन ने जो ड्रेगन स्टोन पर लेडी बेला को केद कर रखा है उसको फ्री करो सबसे फस्ट अब ये सारी बाते सुनकर एलिसेंट हाइट आवर बहुत ज़्यादा गुसा हो जाती है क्योंकि कॉलसलोन ऐसा कर रहा था कि उस रेनिरा के बेटे को हैर बनाओ और उसी से जहरा की शादी कराओ जिस रेनिरा की वज़े से एलिसेंट के तीन में से दो लड़कें मारे गए और इसकी प्यारी हेलीना भी ये तो किसी भी हालत में नहीं चाहती थी कि एगुंदे यंगर जिंदा भी रहे फिर वो सी स्नेक को जोड़ से डाड़ते हुए याद दिलाती है क्या आप भूल गए मैंने पूरी दो बर कोशिश की थी रेनिरा को ये सब समझाने के लिए तब तो उसने भी कोई शान्ती की बात नहीं मानी और अब आप मुझसे उपेक्षा रखते हो एलिसेंट और सी स्नेक को थोड़ा ज़ड़ा डाड़ देती है लेकिन बीच में लेर स्टॉंग आ जाता है और इसको साइड में एक कौने में ले जाके बोलता है कि हमने वोरस ब्राथें के वापे क्या डिसकस किया था अपन को अभी सबसे पहले हाउस लूंड की हेल्प भी जरूत है तो चुप चप जिते भी ये सी स्नेक एक बार की शर्ट दे रहा है वो सारी मान लो बाद में जाके अपन अपने हिसाब से देख लेंगे सी स्नेक कितना ही जिन्दा रहने वाला है एलिसेंट हाइट अवर लोड कॉलोस नोन की सारी बातों को मान लेती है फिर अगले दिन सी स्नेक उस राज दर दरुवार के अंदर आता है जहापर के आलि難 थोण से नीचे की साहट में एक चेयर होती है वहाँ पर Ellicent Hightower बेटी हुई होती है और अभी इसका बेटा Aegon तो Dragonstone है तो सारा राज-काज उसी के नाम पर ये चला रही होती है यहाँ पर Lord of Tide, Colossaloon, बहुत सारी कस्मे वगेरा खाते और बोलते हैं अब से मैं Aegon Second का Loyal हूँ और यहीं पर Aegon की तरफ से उसकी माई Ellicent के सामने अपने गुटने टेक देते हैं इसके बदले House Olerion और Colossaloon को भी माफी मिल जाती है फिर यहाँ से Raven जाता है Dragonstone और Drift Mark अच्छा हुआ साई टैम पर ये Raven swapर चले गए नी तो ड्रेगन स्टोन पर तो लेडी बेला को माणने का फुल Aegon Second प्लान में था और इदर एलन ओफ हल भी ऐसे ही नहीं बेटा हुआ था वो भी अपनी सारी वार्शिप्स को तयार कर रहा था और कुछ दिनों के अंदर ही Dragonstone अटेक करने के लिए जाने वाला था लेकिन बिल्कुल अंत समय पर Kings Landing से यहां पर Raven आ जाते है और बता देते कि House Valerion और Grins के बिच में संदी हो चुकी है तो फालतों में ऐसे कुछ उल्टी सीधी हरकत करना मत तुम लोग अब 130 AC के लास्ट के दिनों में से कुछ एक दिन होता है जब King Aegon 2 टारगिरियन वापस Kings Landing की तरफ आता है इसके साथ में होता है Sir Marston Water जो कि एक Kings Guard है दोनों टॉम्स, Alfred Broom और Lady Bella टारगिरियन भी जिसको तो फिलाल अभी भी चेंस में डाल रखा था क्योंकि लोग के थे अगर उसको छोड़ दिया तो वो तो Aegon को उल्टा मार डालेगी Aegon 2 समूदरी मार्क से आया था जहां पर इसके आसपास में चलने के लिए पूरे 12 वोर्डशिप्स का स्कोर्ट था जो कि हाउस वलिरोन से आय हुए थे अब वो सारे वोर्डशिप्स तो बहुत बड़े बड़े थे लेकिन जिस शिप के अंदर Aegon और इसके सारे रोयल मेंबर्स आय रहे थे वो शिप बहुत ही छोटा था जिसका नाम था Maus जिसको अपन इस स्टोरी में पहले भी देख रखा है एडम और एलेन की मानी होती है Maus उसी का एक जहांज होता है जिसका नाम भी होता है Maus वो शिप साइज में काफी ज़्यादा चोटा होता है और फिलाल उसको मरिल्ड़ ही चला रही होती है अब मश्रूम अपन को बदाता है अगर लोड एलेन चाता था तो हाउस विलरन के डिफ्ट मार्ट से बहुत बड़े शिप को भी भेज सकता था जिसके अंदर एगोन ड्रेगन स्टोन से वापस किंग्स लेंडिंग आ सके इसके लिए वो लोड एंटन्स ग्लोरी मॉर्निंग टाइड, स्पाइस टाउन गर्ड ये सारे शिप बेज सकता था जो साइज में बहुत ही ज़्यादा बड़े लेकिन फिर भी उसने एक छोटा सा शिप बेजा इसका काराणे कि लोड एलेन असल में कुछ एगोन को पसंद करता नहीं होता है और वो नहीं चाता था कि एगोन सेकेंड टार गिरेन पर जो भी हो एगोन सेकेंड जब किंग्स लेनिंग छोड़के यहां से भागा था तब उसने ऐसा बिल्कुल नहीं सोचा होगा कि फ्यूचर में कभी मेरी वापस इस सीटी के अंदर एंट्री होई तो वो कैसे आने वाली है चुप चाप वो रिवर गेट से सीटी के अंदर की साइड में गुज जाता है और उसके बाद में इसको एक पालकी के अंदर ढोके रेड कीप की तरफ ले जाया जाता है इसके स्वागत में लिटरली किंग्स लेनिंग का एक भी आदमी बाढ़नी आता है सारी की सारी सीटी खाली पड़ी हुई होती है सारी गल्या खाली की खाली होती है दुकाने लूटी हुई होती है लोगों के गड़ जले हुए होते है लेकिन कोई भी आदमी इसके स्वागत में कहीं नहीं खड़ा होता है लोगों की जो मरी हुई लाशे थी उनकी सफ़ाई तो फिर भी हो चुकी थी लेकिन फिर भी उनका मांस नीचे गिरा हुआ होता है तो कुल मिला कर एगोन के एक बगवास से एंट्री होती रेड किप के अंदर आरन थोन काफी हुंचा था तो वहाँ पर चड़ने के लिए चलना पड़ता है लेकिन एगोन की टांगे तो टूट चुकी है तो फिलाल ये भाई सब उपर चड़ नी सकते तो उसने एक अलग से नई चेहर बनाई जो कि लकडी की थी और इसके बैटने के लिए थोड़ी कनफर्टेबल भी जिसको आयरंटोन की सीडियों के वहीं पर रखा जाता था और वहीं पर एगोन बेटता था इसके टूटे हुए पेरों के उपर एक ब्लेंकेट को डाल दी जाती थी और इस तरह इसने अपना शाषन काल शुरू किया सब सोच रहते थे एगोन इत्ती लंबी यात्रा साया ठेट ड्रेगन स्टॉन से किंग्स लेंडिंग शिप के थूँ आया फिर भी इसके पूरे बोड़ी के अंदर पेन होता है और पाम भी टूटे हुए तो कुछ लोग आइडिया देते हैं कि तुम्हें बेट चेमबर के अंदर जाके रेस्ट करना चाहिए या फिर मिल्क ओफ वोपी पीना चाहिए लेकिन ये उन चीजों के लिए मना कर देता है ये कहता है सबसे पहले तो मैं उन लोगों का न्याय करूंगा जो मेरे अबसेंस में या पर किंग्स लेंडिंग में राजा बने हुए थे यानि कि वो तीनों लोग सबसे पहले इसका कोई गुसा जलता है तो वो होता है ट्रस्टिन जिसको ये मौत की सजा देता है अब तुम्हें याद हो तो परकिंग दिफला वो ही नाइट है जिसने ट्रस्टिन उसका स्क्वेर होता है उसी को राजा बना दिया था लेकिन फिलाल परकिंग दिफला कोड़ फ्लोक का कमांडर बन चुका है तो यहाँ पर ट्रस्टिन को जब आयरंट्थोन के यहाँ पर पकड़ के लेकर आते है तो एगोन तो आयरंट्थोन के उपर बेटा हुआ होता है और पास ही में परकिंग दिफला होता है यह देखते हैं ट्रस्टिन के तो दिल के धड़कने बार निकल जाती है कि ये बंदा तो मेरे साथ में था, एगोन के साथ में क्या कर रहा है पर अब कुछ भी नहीं हो सकता था ट्रेस्टन समझ जाता है कि पर्किंग ने खुद को बचाने के लिए मेरी बली दे दिये वो एगोन के सामने कोई दया की भीक नी मांगता है लेकिन वो कहता है मेरी एक आखरी इच्छा है उसकी आखरी इच्छा होती है कि उसको बस एक बार नाइट बनना है फिर सर मार्स्टोन रिवर जो कि एक क्यूंस गार्ड का मेंबर है वो सारी वो रस्मे करता है जो एक नाइट को बनने के लिए करनी बढ़ती है और जब वो नाइट बनके कम्प्लीट हो जाता है तो ट्रस्टन की गर्दन अल्फरेब डूम उड़ा देता है अल्फरेब डूम किंग एगोन की तलवार प्लेक फायर को लेता है और इसकी गर्दन उड़ाता है इसके बाद में गेमियोन पेल है और उसको पकड़ के लेके आता है एगोन के सामने लेकिन इसका फ्यूचर थोड़ा सा ब्राइट था अभी बच्चा काफी चोटा था और इसको खुद को भी समझ में नहीं आयोगा कि मैं राजा बन किया हूँ यही सब सोचते हुए एगोन इसको दया दिखा देता है लेकिन फिर एगोन के था इसके साथ में और कून था इसकी मा एसी जो इसके नाम पे राजकाज चला रही थी उसको और सेलवेना सेंट वो जो पेरामर होती है डोर्निश शाइट की इन दोनों को पकड़के राज दरबार में लाया चाता है यहाँ पर यह गेमियोन की मदर एसी यहाँ पर कंफर्म कर लेती है इतने दिनों से इसको टोर्चर किया था कि यह कैसे एगोन का लड़का है तो फिर यह बता देती है लेस से भी एक आदमी आया था उसके भी सिल्वर हेर थे और उसी से ये लड़का मेरे पैदा हुआ लेकिन मुझे पावर चाहिए थी इसलिए मैंने इसको एगॉन सेकेंड का बास्टर लड़का बताया सभी को फिर एगॉन कमांड करता है एसी और सल्वेना सेंड ये दोनों तो मेरे बलेक फायर से कटने के लायक भी नहीं है इन दोनों लोग क्रीचर्स को तो फासी के उपर लड़का दो इनी के साथ में 27 और भी मेंबर्स होते जो के आदे दारूडियों होते आदे सेल्सोर्ड मॉमर्स वगेरा फालतो फालतो लोग जो सब भी गेमियों पेल हैर के कुछ ज़्यादा ही सपोर्टर होते तो उन सब को भी वहीं पे फासी पे लड़का दिया जाता है सबसे लास्ट में नंबर आता है शीफर्ड का उसको पकड़के लेगे आता है आईरंटोन के सामने वो तो उल्टा अपनी गलती मानने को तैयार ही नहीं होता है वो बोलता है मैंने जित्ते भी काम किये वो सारे प्रभू की इच्छा से किये फेट ओफ सेवन ही असली सच चाई है और मैंने उनी की परमिशन से ये सब किया फिर वो एगउन सेगन के थोड़ा सा पास में आकर जोड़ से चला के बोलता है इस साल के अंत में अपन दोनों नर्ग के अंदर मिलेंगे अगर तुम्हें याद हो तो ये सेम वो ही वर्ड है जो इसने जब बोरस बराते ने इसको पकड़ने के लिए आया था तब उसको भी बोले थे तो फिर अब क्या होना था एगउन की सटक जाती है वो अपने नैट्स को बलता है कि इसकी तो जबान काट दो फिर नैट्स आते हैं और फिर एक गरम सी संडासी से इसकी जीप काट के बार निकाल देते हैं इसको भी मौत की सजा मिलती है लेगिन इसका मेनर थोड़ा सा डिफरेंट होता है इसके साथ में मौत की सजा इसके 241 और फॉलोवर्स को भी मिलती है जो कुछ ज़्यादे ही कटर होते है अब कोबलर स्कुयार से रेने सिल जहांपर की ड्रेगन पीट है है वहां तक पुरी जो रोड होती है वहां पे रोड के साइड साइड में क्या पॉल्स लगे होए होते है तो हर एक पॉल के उपर इस शीफर्ड के जो फॉलोवर होते इसको एक-एक को बांध दिया जाता है ऐसे करते करते ये पूरी रोड कवर हो जाती है और सबसे लास्ट में बनता है शीफ़र्ड खुद जो कि रेनल सिल ड्रेगन पिट के माँ से थोड़ा सा पास में होता है अब ये दिन शायद 130 ऐसी का आखरी दिनों में से एक था तो 130 का साल जा रहा होता है और एक नया साल आने वाला होता है इसी की खुशी में सारे सेट से ये ही चीज़ बताने के लिए सारे सेट से एक साथ में गंटिया बजना शुरू होती है बड़े बड़े गंटे है पूरी सिटी के अंदर शोर मच जाता है और वो सारे 241 फॉलोवर्स एक एक पॉल के उपर बंदा हुआ होता है फिर एगॉन सेकेंड टारगिरियन और इसके कुछ एक नैट्स होते हैं ये जाते हैं कॉबलर स्कुरार से ड्रेगन पिट की तरफ एगॉन के नैट्स एक एक फॉल पे बंदे हुए आदमी को चला रहे होते हैं और लास्ट में जाकर जब शीफर्ड का नमबर आता है तब एगॉन को इसके नैट्स हेल्प करते हैं और ये अपने हातों से उसको आग जलाता है तो अगर तुम समझ गयो तो शीरीन वो नहीं थी क्या लोड स्टेनिस की छोरी उसी की तरह 241 फॉलोवर्स और एकुछ शिफर्ड इन सब को जिंदा जला दिया गया और मेरे परसनल विचार में जिंदा जलना सबसे खराब मोत होती है अब रेनीरा मारी जा चुकी थी वो सारे मून ओफ मेडनेस वाले किंग्स वो तीनों भी मड़ चुके थे रेनीरा के ड्रेगन्स मड़ चुके थे लेकिन फिर भी हिस्ट्री अकाउंट्स के थे कि अभी वेस्टरोस के अंदर पीस नहीं आई थी अगोन सोच रहा है कि रेनीरा का लड़का तो मेरे पास में कैद है एगोन दे हैंगर को मैंने कैद कर रखा है तो रेनीरा के सारे सपोरटर्स दिरे दिरे शान्थ पढ़ जाएंगे लेकिन वेस्ट्रोस में तो इसका उल्टई हो रहा था लोड कोले सुलरेंट एगॉन को बार बार बोल रहे थे जिसने भी रेनिरा की साइड ली थी उन सब को शमा कर दो केवल यही रास्ता है पीस बनाने का पर एगॉन के दिमाग में कोई माफी नहीं चल रही थी और नहीं उसके माँ एलिसेंट के दिमाग में इन दिमाग में वसी भरा हुआ था कि हमें वापस बदला लेना है उन सब ही लोगों से जिन्होंने रेनिरा की साइड ली थी इस वोर के अंदर तो सबसे पहले एगॉन अपने सोल्जर्स और जो बोरोस बराथन की सेना होती है उनको बेस्ता है क्राउन लेंड्स के अंदर अटेक करने के लिए के लिए कहता है रोप से स्टोक वरती और डुश केंडल इन्होंने रेनिरा की तरफदारी की थी और उसको शरंड भी दी तो इन सब का इलाज करके आओ ग्रिंस की सेना इतनी भी बड़ी नहीं होती है लेकिन ये हाउसेस थोड़े ज़्यादे ही छोटे होते है तो फिर ये हाउसेस चुप चाब उनके सामने हार माल लेते है और अपने रेनिरा के जंडे बदल के एगोन का जंडा लगा देते है लेकिन फिर भी वहाँ पर जो लोड होता है उसको पकड़के आरेन्ट थोन के याँ पर लाया जाता है और कहते हैं कि तुमने जो गलती की इसके लिए तुम्हें बहुत बड़ी भरपाई करनी पड़ेगी तुम्हें बहुत सारा पैसा देना पड़ेगा हमको और तुम्हारी लोयल्टी एंशूर करने के लिए तुम्हारे हाउस के कुछ एक बड़े होस्टेजस यहीं पर रहेंगे पर एकोन और इसकी माई एलिसेंट का वापसे से बदला लेना ये बिल्कुल गलत आइडिया था और थोड़े दिनों में ये इनकी सबसे बड़ी मिस्टेक प्रूव हो गई अब तो रेनीरा और ब्लेक्स के सारे सपोटर्स के अंदर एक अलगी जान फुक दी थी गुपतेचर नौर्थ की तरफ से सूचना लाने लगे वाइट आर्बर, बोरो टाउन, विंटर फेल, वहाँ बहुत बड़ी बड़ी सेना इकटा हो रही है सारे लोट्स, नाइट वहाँ बहुत बड़ी सेना यहां पर आईगी इदर विंटर फेल के इदर ग्रोवर टरली, जो पूरे डेंस उप ड्रेगन के टाइम पर जिंदा रहा था वो बुड़ा सा आदमी, फाइनली वो मड़ जाता है फिलाल तो बैसे उसके मड़ने से पहले ही, एलमो टरली सारा राचकाट चला रहा होता है लेकिन अब ऑफिशली भी इसके पास में आ जाता है तो यह अपने सारे रिवलेंट्स के लोड़ को बोलता है देखो अपने भी थंबल टोन के वापर और उससे भी पहले बहुत बार रेनीरा और ब्लेक्स की तरफ से लड़े हैं तो ग्रिंस की सेना यहां पर भी अटेक करने के लिए आएगी तो यहां तो सब जने एक हो जाओ और एगोन खतम या फिर एक एक करके सब लोग मरो पर रिवलेंट्स के लोग और लोड यहां के लोग तो कुछ जादे रेनीरा को प्रसंद करते होते हैं इनको बस एक लीडर की जरूत होती है पिछली बार जो एडम वलिडरों था अब उनका लीडर मड़ चुका था तो बस एलमो टरली ने कहा एक साथ में आने के लिए तो सब वापस आ जाते हैं वो चोदा साल का लड़का बेंजी कोड बलेक कूड आ जाता है उसके साथ में उसकी एक अंट आती है जिसका नाम होता है बलेक एले अगर तुम स्टोरी में बूल गए हो तो बलेक एले ने पहले भी उप चांदार की अंट किया था हाउस ब्रेकेन के लोड को अपने एक तीर से मार डाला था तो फिलाल ही अपने साथ में 303 अंदा जो को लेकर आई होती है इसके अलावा शबीता फ्रे भी यहां पर आ जाती है इस बार तो हाउस फ्रे का क्या ही कहना मतलब कि स्टाइटिंग से लेकर एंडिंग तक सब के सब ब्लेक्स के लिए मर रहे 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 आने दो और सेना को थोड़े संगठ्थित और मजबूत होने दो उसके बाद में अपन किंग्स लेंडिंग की तरफ अटेक करेंगे एगोन के शाशनकाल के विरुद सबसे खतरनाक लेहरे कई से उट रही थी तो वो था गल्टाउन लेडी जेन एरन की अलगी सटक जाती है इसने पहले भी क्या था कि मैं डुशकेंडल अपनी सेना बेचने के लिए तयार हूँ और मेरे सेनेक भी बिलकुल एक्जेक्ट तया रहे है पर बस बीच में कुछ दिक्कते आ रही है तब तो ये रैनीरा से पैसे मांग रही थी कि मुझे शिप्स खरीदें ब्रावोस से लेकिन अब ये देखती है कि यार मेरी सेना वहाँ पर जाई नहीं पाई और मेरी कुइन मर गई है तो फिर ये गल्टाउन से ब्रावोस अपने खुद एक दूद को बेचती है और वहाँ से यूँ व्यापार करती है कि हमें बहुत सारे शिप्स दो पैसे में खुद दे दूँगी ब्रावोस भी इस व्यापार को एकसेप्ट कर लेता है और अब वहाँ से बहुत सारे जहां इस तरफ आ रहे होते हैं अब यह असल में बता हूँ तो वेस्टोस की सबसे तगडी कोई सेना बन रही है ना तो वह गल्टाउन की यह है इनके पास में 1500 नाइट से और पूरे 8000 सोलजर्स इसके अलावा इनके साथ में एक ड्रेगन भी आने वाला है किंग्स लेंडिंग के ओपर अटेक करने के लिए लेडी बेला की एक ट्विन सिस्टर होती है जिसका नाम होता है रेया उसके कोई भी ड्रेगन एक से ड्रेगन पहले निकलता नहीं है तो वो तीन चार ड्रेगन एक यहां पर लेके आई होती है एरे के अंदर बहुत पहले ही आचाती है तब तो उन सारे dragon egg में से एक finally dragon निकल जाता है जो कि हलका से थोड़ा पिंक कलर का होता है और हलके से बलेख कलर का भी होता है जिसका नाम वह रखती है morning morning थोड़ा age में भी हो गया था तो फिलाल इसको war के अंदर उतार सके इतना बड़ा तो यह हो गया था जब morning dragon के बारे में इधर green council में पता चलता है तो इनके भी थोड़ी धर्डगन हाई हो जाती है Ellicent कहती है प्रजा को कैसा लगेगा जब उनके असली रजा के पास में कोई dragon नहीं है और उनके विरोधियों के पास में एक dragon है Aegon केता है फिर तो मुझे भी एक dragon चाहिए होगा अगर लेडी रेना का छोटा सा dragon को side में रख देवें तो फिलाल वेस्टोस के अंदर तीन और dragons भी है शीप स्टेलर जो की नेटल्स के साथ में पता नहीं कहाँ पर गाया भे सेकेंड एक कैनीवल जो की dragon mount यानि की वहीं ड्रेगन स्टोन के इस साइड में ही है लेकिन उसको हाथ लगाने की कोई गलती कर सकता है तीसरा बचा हुआ सिल्वर विंग वो लास्ट रेम थंबल टॉन का जो सेकेंड वोर हुआ था उसके बाद में थोड़े दिन तो महीं पे रहा उसके बाद में वो रेड लेक के महाँ पर चला गया रीज सेड में कुछ लोग एकॉन को आइडिया देते हैं कि अगर उस सिल्वर विंग ने अपना सेकेंड ड्रेगन रेडर चूस कर लिया तो वो तीसरा क्यों नहीं कर सकता सबसे बड़िया तभी होगा जब आप उस सिल्वर विंग को क्लेम कर देवो फिर तो आपका आइरन ठ्रोन और आप हमेशा हमेशा के लिए सिक्योर हो जाओगे परन्तु वर्तमान में एगन के शरीर में इतने प्राण होते नहीं कि वो यहां से रेड लेक के वहां पर तक यात्रा कर सके और नहीं इसके पेर और शरीर सही से काम करता है और सबसे बड़ी प्रोब्लम यह यहां से वहां पर तक जाएगा उसके बीच में बहुत सारे जो ब्लेक्स के सपोटर से वो अटेक कर देंगे इनके उपर एगवन कहता है मुझे सिल्वर विंग की जरुवत नहीं मेरे पास में तो जल्द मेरा वापस नया और पिछले वाले से भी खतरनाक संफायर होगा अभी रेवन भेशता है ड्रेगन स्टोर और वहाँ से कुछ एक ड्रेगन एक मंगवाता है वहाँ पर एक मास्टर होता है जो काफी चुनिंदा चुनिंदा ड्रेगन एक्स को यहाँ पर पेशता है काफी टाइम से वहाँ पर किसी ड्रेगन ने ड्रेगन एक दिये नहीं होते लेकिन जो पूराने होते जो कि पत्थर जैसे स्ट्रोंग हो जाते वो यहाँ पर अभी बेज़े जाते अब तो एगोन हमेशा उनको साथ में रखता था यू कि इन से ड्रेगन निकल जाहे लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं मश्रूम केता है वहाँ पर एक परपल कलर का और गोल्ड कलर का दोनों ड्रेगन एक एगोन को कुछ ज़्याद ही प्यार है थै उसको लग रहा था इन दोनों में से तो किसी से ड्रेगन निकली जाएगा लेकिन ऐसा भी कुछ हुआ नहीं अब स्टोरी में अगर तुम्हें याद हो तो रैनिरा ने मास्टर ओर्वेल को जेल के अंदर डाल दिया था और उसकी जो चेन थी उसको भी तोड़ दिया था तो फिलाल एगोन वापस पावर के अंदर आ गया है तो ये उन मास्टर ओर्वेल को वापस बाहर निकलता है और अपना ग्रेंड मेस्टर अपोइंट करता है उनकी पुरानी चेन की जगे अब एक नई चेन देता है और बोलता है कि देखो हालत बहुत खराब हो रही है अब आप ही कुछ रास्ता सुजाईए इस समय में जब ग्रेंड को सबसे ज़्यादा सक जरुवत किसी एक चीज़ की थी तो वो थी एक था और फिलाल उसी की कमी एगोन ने महसूस की सब लोगों के विचार बिल्कुल एक दूसर से अलग होते है मास्टर ओफ शिप्स कॉलस रोलन कहता है कि हमें उन सब लोगों को छोड़ देना चाहिए शमा कर दीजिए हमेशा की तरह ये जो पहले प्यार वाली बाते कर रहा था वो ही वापस कर रहा होता है लेकिन लोड बोरस ब्रायतन थोड़ा सा कड़क हो के बोलता है क्षमा डर्पो को की पहचाने हमें युद्ध करना चाहिए वो कहता है इन सब गद्दारों को तो हम युद्ध के मैदान में मज़ा चाखा देंगे अगर किसी चीज की हमें असल में जरूत है तो वो है सेना की ओल्ड टाउन और लेनिस्पोर्ट अभी के अभी रेवेंस बेजो और वहां के लोड्स को बोलो कि वहां से कुछ एक सेना यहां पर भेजे लोड टाइलें लेनिस्टर मास्टर ओफ कोईन फिलाल ये बंदा अंदा हो चुका होता है क्योंकि रेनिरा के लोगों ने कुछ ज़दा इसको टोर्चर किया होता है थीहोन की तरह इसका कार्ड भी दिया होता है और इसकी आँखे भी फोर्दी होती है ये कहता है लेयर, मेर, टायरोष उन फ्री सिटी से अपन को बहुत सारी स्वेल सोट की कमपनीज को खरीदना चाहिए देखो पैसे की कोई चिंता मत करो पैसा अपनने पहले ही बहुत सारा सिक्योर कर रखा है तो आखिर उन सारे पैसे और गोल्ड का कभ यूज़ करेंगे हमारे पास में सेना नहीं है तो बस वहीं से सेना मंगा लेते और क्या चाहिए लोड कोलर सुलेरोन को इन दोनों के सजेशन्स बिलकुल बकवास लगते है वो कहता है ओल्ड टाउन और लेनिस्ट पोर्ट वहां की गद्दी पर अभी बच्चे बेटे हुए और उनसे बहुत जल्दी कोई सेना बन जाएगी ऐसा तुम एक्सपेक्ट भी किसे कर सकते हो और रही बाद फ्री सिटी से सेल्सोर्ट की कमपनीज को मंगाने की तो वो सही टाइम पे कभी भी पहुँच नहीं पाएगी सबसे भारी सेना हाउस एरन की तरफ से आ रही है और मुझे पता है वो ब्रावसी शिप को लेके आएंगे मेरे पास में इतनी सेना तो नहीं है कि उनको रोक पाऊं लेकिन मेरे शिप्स उनको जरूर रोक देंगे हाउस एरन को तो अपन रोक लेंगे लेकिन तब क्या होगा जब विंटर आएगा वो दस अजार बर्फिले स्टाक्स और रिवरलेंड्स के लोड्स जब पूरी की पूरी सेना है यहाँ पर आके अटेक करेगी तब आप उनको कैसे रोकोगे अबे भी मैं कह रहा हूँ मेरी बात को मान लो हमें उन विद्रवियों से बात चीज से फैसला निकालना चाहिए वरना युद्ध में तो अपन उन से नहीं जिस सकते है एगोन को अपना हेर बनाओ और प्रिंसेस जहरा से उसकी शादी कराओ केवल यही रास्ता है पूरे वेस्टोस में वार को रोकने के लिए उस वरद क्लोड कॉलस लोन के वचन जिन कानों पे पड़े थे वो बहरे थे क्रीन काउंसिल का लिटरली एक भी आदमी इसकी बात को मानने को तयार नहीं था अब अगर तुम्हें पुरानी स्टोरी याद हो तो फिर जब स्टाइटिंग में कॉलस लोन और एलिसेंट हाइट आवर लेरस्टोंग यह जब आपस में बात करते तब सीसनेक का जीव रखने के लिए एलिसेंट हाँ कर देती है कि जहेरा और एगोन दे यंगर इन दोनों के अब भी अपन सगय करा देते है उसके बाद में शादी भी करवा देंगे लेकिन फिलाल हाउस लोन से थोड़ा बहुत काम निकल चुका था एगोन अब किंग्स लेंडिंग के अंदर है तो एगोन ऐसा कुछ भी मूर के अंदर नहीं होता है वो किसी भी हालत में अपनी बेटी की और एगोन दे यंगर की शादी नहीं करवाना चाहता होता है फिलाल तो उसका प्लान होता है कि वो लेडी केसेंडरा के साथ में शादी कर देगा वो जो बोरस प्रैथिन की सबसे बड़ी वाली बेटी है और उसके बाद में उससे इसको कई सारे बच्चे पैदा हो जाएंगे जिन मैसे कुछ संस भी होएंगे तो फिर आयंटोन का हैर तो ये किसी भी हालत में एगोन दे यंगर को नहीं बनाने वाला अब यहाँ पर ग्रीन काउंसिल चल रही होती है और सब लोग बेटे हुए होते है किंग एगोन एगोन दे यंगर के बारे में बोलता है अगर वो लड़का चाहे तो नाइट वोज को ले सकता है और अपना पूरा बाकी का जीवन वहीं पे चाके बिता सकता है इसके अलवा उसके पास में एक कोर अप्शन है उसका कार्ड दिया जाएगा और उसके बाद में वो मेरे यहाँ पे एक सेर्वेंट के रूप में रह सकता है अब यह उसकी चोईस है कि आगे वो जीवन जीने का कौन सा वाला रास्ता चुनेगा वो कोई सा भी रास्ता चुनेगा पर आखिर में जाके उसके कोई भी बेटा बेटी नहीं होना चाहिए मैं चाहता हूँ कि मेरी हाफ सिस्टर रेनीरा का वंश यहीं पर खतम हो जाए टालेंड लेनिस्टर जो दिखने में थोड़ा ठीक ठाक था लेकिन उसके विचार तो इससे भी खतरनाकते है वो कहता है इसको तो अभी के भी माड़ देना चाहिए एगॉन दे यंगर रहने के लायक ही नहीं है किंग एगॉन उसकी हर एक सांस आपके सियांसन आरेंटोन के उपर आंच लेके आएगी मैं कहता हूँ अभी के भी उसका सिर्कार देना चाहिए उससे क्या होगा जो भी ये सारे Blacks को सपोर्ट करने वाले और ये जो गद्दार लोग है वो सब भी शान्त पढ़ जाएंगे जब उन्हें दिखेगा कि उनके रानी तो पहले ही मर चुकी है और जिस किसी को वो राजा बना सकते वो भी मारा जा चुका है तो ये लोग स्यम ही अपने घर चले जाएंगे लोड कॉलस में जब ये बात सुनता है तो वो बिल्कुर डड़ जाता है वो देखता है इन सब ग्रिंस के दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा है मैं तो यहां पर वेस्ट्रोस में आने वाले वोर को रोकने की और शांती प्रिये बाते कर रहा हूं लेकिन इनको तो लड़ने की कुछ ज़्यादा ही पड़ी हुई है वो उस इसमाल काउंसल में अपनी सीट से खड़ा हो जाता है और शिला के कहता है आप सब लोग अपने गुसे में पागल हो रहे हो इस इसमाल काउंसल में केवल पागल जूटे और ओध प्रेकर लोगी है तुम में से कोई भी आदमी सम्मान के लायक नहीं है ऐसा के के जापर वो समाल काउंसल हो रही होती है उस जगे से वो बाहर निकल जाता है और चुप चाप अपने चेंबर की तरफ चला जाता है तो इस इस इद्याय को अभी यहीं पे रोग देते हैं क्योंकि यह काफी लंबा भी हो चुका है और आगे का चेप्टर इस इद्याय के अंदर कवर होई नहीं सकता और मुझे भी नोर्थ के अंदर जाना है और क्रिगन स्टार को इस बार तो पकड़ के लेके आना है इस बार तो देख लेना मैं किसी भी हालत में स्टाक्स को अगले अध्याई के अंदर लेके आई जाऊंगा नहीं लेके आपाऊं तो मेरा नाम बदल देना ठीक है? तो मिलते हैं अगले अध्याई के अंदर जापर अपन तुमारे बहुत ही ज़दा प्रिय जीव की जड़ी एगन सेकेंड टारगिरेन जिसको तुम बहुत ज़दा ही पसंद करते हो उसको सिधा मरवा देंगे बहुत बहुत धन्यवाद